इस देश के रक्षामंत्री स्री राधना सिंजी इस विशाय पर सदन के सामने अपना बयान रखेंगे जब बयान रखने की बात कर ही दी तो इसका कोई ओचित्य नहीं था मुझे भी थोड़ा अश्चरे लगा फिर मैंने प्रस्नकाल के सूची को देखा तो पांच नंबर का प्रस्न देखकर मैं इनकी चिंता समझ गया पांच नंबर के प्रस्न है राजिव गांदी फांडेशन के एक्षी आरे रजिस्ट्रेशन को रद करने के बारे अब उन्हीं के कॉंग्रेस के ही सदस्य के द्वारा ये प्रस्न पुछा गया और चवाब में बहुत सपस्ट था आगो तो मौका देते हैं तो मैं सदन के पटल कर भी पटल पर भी बताता कि राजिव गांदी फांडेशन को कि दोजार पांच चे और छेजार चेस साथ के वित्तिय वसाल में चीनी दुतावाद से एक करोड पैंटीस लाख रूपय का अनुदान प्राप्त हुआ था चुंकि FCRA के कानून और उसकी मर्यादाओं के अनुरूप नहीं था तो नौटिस देकर पुण्य तया कानूनी प्रक्रिया का अनुपालना करते हुए गुरू मंत्रा ले ने इसका रजिस्ट्रेशन धग किया है फाउंडेशन ने अपना रजिस्ट्रेशन सामाजिक कारियों के लिए करवाया है और यह जो रासी चीनी दुतावास से मिली इसका उप्योप भारत चीन संबंदों के विकास पर सोध करने के लिए यह पैसा दिया गया अब मैं कॉंग्रेस पार्टी को पूछना चाहता हूं कि इन्होंने सोध तो जरूर किया होगा क्या उनकी सोध में 1962 में जो हजारों हेक्टर भुमी भारत की चिन्ने हडप ली वो सामिल था क्या और सोध इस पर किया तो रिपोर्ट क्या आई है नहरू जी के प्रेम के कारण सुरक्षा परिशद में भारत की स्थाई सदस्यता बली चड़गी इस विशय को उन्होंने सोध का विशय बनाया था क्या और अगर बनाया था तो इसका नतिजा क्या हुआ जिस वक्त गलवान के अंदर हमारे सेना के वील जवान चीनियों से भिड रहे थे उस वक्त चीनी दुतावास को अधिकारियों को कौन रात्री बोश दे रहा था वो उनकी सोध का विशय था क्या अगर था तो उसका नतिजा क्या हुआ जब उनकी सरकार थी तो 2006 में भारत में चीन के दुतावास ने पूरे अर्णाचल और पूरे अर्णे ने नेफा पर दावा कर दिया वो उनकी सोध का विशय था क्या अगर सोध हुई तो उसका नतिजा क्या हुआ 25 मई 2007 को चीन ने कॉंग्रेस के ही मुख्यमंत्री दोर जी खंडू को विजा देने से इंकार कर दिया क्योंकि ये तो हमारा ही इस्सा है अरूनाचल ये भी सोध किया गया क्या 23 अक्टूबर 2009 को मनमोहन सिंग की अरूनचल यात्रा पर चीन ने अपत्ती जताई वो आपने जांच किया है क्या और 2010 में चीन ने जम्मू कस्मिर के लोगों को टेपल विजा जारी करने की प्रथा सुरू की ये भी क्या आपका सोध का विशय था 2011 में कॉंग्रेस सरकार ने शीन की धमकी के बाद हमारे रोड और वाइटल बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्टर्चर्स का निर्मान डेम चौक में रोक दिया ये क्यूं रोका गया इसकी भी सोध की है मैं कॉंग्रेस पार्टी को पूछना चाता हूँ ये दोहरा दोगला रवया जनता के सामने नहीं चलता है जनता सब देख रही है आपके परिवार द्वारा चलाये गया फाउंडेशन उसका एपसी आरे रजिस्ट्रेशन चीन की दुतावास से मिले हुए अनुदान से समाप्त हुआ है आपके ही समय में हजारों किलोमेटर भूमी अवे धुरूप से हमसे हडपली गई है आपके ही समय में हमें मिली हुई सुरक्षा परिशत की सदसता आपने नीजी संबंदों को बनाने के लिए चीन की भेट कर दी है यह सारी जनता यह सभी विशयों को जानती है मैं इतना सपष्ट कहना चाता हूँ कि भारतिय जनता पार्टी की सरकार है नरेंद्र मोधी इसके प्रधानमंत्री है और जब तक भारतिय जनता पार्टी की मोधी सरकार चल गई है एक इंच जमिन पर भी कोई कबजा नहीं कर सकता कल अपने सेना के जवानों ने जो आठ की दे रात को और नौ की सुवय को जो वीरता दिखाई है मैं इसकी बुरी बुरी प्रसंचा करता हूँ इन्होंने घुसे हुए सभी लोगों को पुझी गंटों में वापिस खदेर दिया और हमारी भूमी का रक्षन किया है राजी गांदी फाउंडेशन के FCRA लाइसंस रद होने का एक दूसरा भी कारण था इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन के जिसका प्रणेता जाकी नायक है जाकी नायक को पुरादेश जानता है उनसे भी साज जुलाई 2011 को 50 लाख रुपया राजी गांदी फाउंडेशन न कुसी के सदस्य हैं तो आपको ये पैसा जाकी नायक में किस मक्सद के लिए दिया था इसकी भी स्वष्टा देश की जन्ता के सामने होनी चाहिए धन्यवाद कर दूद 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 कर दूद